देखिए लगता है वो वाइट वाला बस शायद वही है, देखता हूँ।
जैसे ही मुझे बस मिली, मैं झटपट बस पे सवार हो गया और चल पड़ा अपने अगली मंजिल की ओर। और रस्तों में आनंद लेते हुए समुद्र के किनारे रोड से गुजरते हुए।
गाइज मेन रोड से konark temple जो है लगभग दो सौ मीटर के आसपास है और अभी हम जा रहे हैं konark sun temple. हालांकि यहाँ पे बीच तो नहीं है, यहाँ से कुछ दूरी पे बीच भी है और देखते हैं वहाँ पे क्या है नहीं है। पर एक चीज़ है कि गर्मी नवंबर में भी उड़ीसा में अच्छा है और जब आप बीच पे दिन में जाओगे तो फिर प्रॉब्लम है और पाँच बजे के बाद आपको बीच में नहाने का ऑर्डर नहीं है। हो सकता है कि किसी किसी प्राइवेट बीच पे ऑर्डर मिल जाए आपको, लेकिन पब्लिक बीच पे ऑर्डर नहीं है। गाइज मैं हूं अभी konark temple का प्रांगण में और जस्ट मेरे पीछे टिकट काउंटर है और forty rupees for Indian and six hundred rupees for foreigner है। और इस जगह को देखने का भी चार्ज आप जो समझो, मेंटेनेंस चार्ज हो जो भी हो। किनारे में देख पाएंगे पूरा कुछ बाजार लगा हुआ है और इसमें आपको तरह तरह की चीज़ें देखने को मिल सकते हैं। गर्मी तो यार बहुत है। गाइस जस्ट मेरे सामने konark temple है और मैं आपको भी बस दिखा रहा हूँ कुछ ही देर में। गाइस मैं हूँ अभी konark sun temple Odisha, जो कि पुरी से लगभग तीस पैंतीस किलोमीटर पे है। और मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे Konark है, ये काफ़ी पुराना है।
ये तेरहवीं शताब्दी में बना हुआ मालूम पड़ता है, जैसा कि हमारा रिकॉर्ड है। और ये एक sun temple है और इसके आजू बाजू आप देख सकते हैं अच्छा सा ग्रीनरी। चारों साइड में घूमता हूँ, भीड़ तो खैर अच्छा खासा है इस जगह पे। रथ का चक्का और कुछ ऐसा ही फील होगा आपको। देखिए आप देख रहे हैं बिल्कुल जो ये जगह है काफ़ी पुराना है, लगभग तेरहवीं सदी का। और भी है यहाँ पे इस जगह इस टाइप का बना हुआ, देखिए। और भी देख लिए रथ का चक्का। हाय गाइस, मैं हूँ कनक और आप देख रहे हैं indiatrips। और मैं इस समय अभी konark temple में हूँ और जो मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं ये बैक साइड ऑफ टेम्पल है। और अभी मरम्मत का कार्य यहाँ पे शुरू है, इस वजह से आप देख पा रहे होंगे पीछे में बहुत सारा खंभे लगे हुए हैं क्योंकि मेंटेनेंस का कार्य हो रहा है। और इस जगह का व्यू का आनंद लें आप। गाइस जो आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं ये ईंट का मंदिर है, ये लगभग इलेवेंथ सेंचुरी का बना हुआ है। ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी के बीच में के आसपास ये बना हुआ मंदिर है। और इसमें एकदम आप पीछे देख रहे होंगे ये जगह पे एक छोटा सा छोटा सा मूर्ति रखा हुआ है अंदर में। और बस ये एक टेम्पल था और जो कि ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में के आसपास होने का संभावना है इसका। और देख सकते हैं आप, दूर से देखिए आप इस टेम्पल को।
बस एक छोटा सा टेम्पल है, हाँ, ईंट का टेम्पल। गाइस इस मंदिर का जो कलाकृतियाँ हैं काफ़ी लाजवाब है और आप नज़दीक से देखिए कि क्या कलाकृति है इस जगह पे। और देखिए कुछ यूं कलाकृतियाँ हैं, आप देख पा रहे होंगे। ऐसे ही बहुत सा बारीक बारीक कलाकृति है इस मंदिर के अंदर। आप भी आए इस जगह पे और देखें इस जगह को, तभी आप पूरा देख पाएंगे इस जगह को। तो वीडियो में व्यक्त नहीं हो पा सकता है इतना कुछ। कुछ इस तरह का आकृतियाँ आपको देखने को मिलेगा। मैं भी बता नहीं सकता कि ये एक्चुअली में है क्या। गाइस sun temple घुमा हो गया और मैं अब चला बाहर, और शाम भी होने को है। छः बजे sun temple से आपको आउट हो जाना होता है, छः बजे के आसपास, इसलिए मैं भी अब बाहर जा रहा हूँ। गाइस अब मैं इंतज़ार कर रहा हूँ बस का konark temple से पुरी जाने के लिए, जिसका फेयर है फोर्टी रुपीज़ यहाँ से पुरी के लिए, और पुरी से भी इधर आने के लिए फोर्टी रुपीज़ के आसपास ही। और हमारा बस उस साइड से आएगी और उस साइड को जाएगी, और हम लोग वेट कर रहे हैं बस इसी चीज़ का। और बैटरी भी ख़त्म होने वाला है मेरे कैमरे का, इसलिए अब बाय।